दुर्गपूर समय के सांथ सांथ उभरता हुआ पच्छिम बंगाल का एक खुपसूरत सहर है क्या आप जानते हैं कोलकाता और आसंसुल के बाद ये पच्छिम बंगाल का तीस रा सबसे बड़ा सहर है आज दुर्गपूर खासकर अपने स्पात उद्ध्योग और एन आईटी के लिए जाना जाता है आपको जानकर आज चड़े होगा कि दुर्गपूर भारत का एक मात्र ऐसा सहर है जिसके पास ऑपरेशन ड्राइडॉक है कुछ बीते सालों की बात करें तो इस सहर का अधिकान शित्र जंगलों से भड़ा हुआ था लेकिन आज देखिए दुर्गपूर सहर की गिंती तरक्की करते सहरों में से एक होती है जिसका सबसे बड़ा उधारन यहां मौजूद बड़े-बड़े बिल्डिंग्स, सौपिंग मॉल्स, हाउसिंग कॉंप्लेक्स, फैमिली पार्क्स, यहां के मार्केट्स और भी बहुत कुछ तरक्की की रहा पर बढ़ रहा यह सहर यहां आने वाले टूरिस्ट के लिए भी खास माना जाता है अगर आप दुर्गपूर के निवासी हैं तब तो आप जानते होंगे सहर के मध्यमी इस्थित सिटी सेंटर को हाट आफ दुर्गपूर कहा जाता है दुर्गपूर सहर के सिटी संटर से लगभग थोड़ी ही दूर पर इस्थित जंक्शन मॉल यहां के खुफसुरत जगों में से एक है आप अपने फैमिली के साथ एक अच्छी शाम बिता सकते हैं और कुछ शॉपिंग भी कर सकते हैं जंक्शन मॉल में आपको हर तरह के ब्रैंड्स, बच्चों के लिए गेम्स, रेस्टूरेंट्स, बार, मुवीज हॉल और भी बहुत कुछ मिल जाते हैं सिटी सेंटर के पास में मौजूद बिग बाजार फैमिली सौपिंग के लिए खासकर जाना जाता है यहाँ आपको घरेवन जरूरतों के समान, उचित कीमत और वो भी डिसकाउंट के साथ ले सकते हैं यहाँ आपको हमेसे क्राउड देखनी को मिलेगा चलिए तो अब चलते हैं दुर्गापूर के और भी खास जगों पे दुर्गापूर अपने खुपसूरत गार्डेन के लिए भी जाना जाता है कुमार मंगलम पार्क, आनन्द एमिजमेंट पार्क यहाँ का एक खुपसूरत और लोकप्रियब पार्क है पार्क में मौज मस्ती और एडवेंचर के लिए काफी कुछ मौजूद है ओवराल दिखा जाए तो एक परफेक्ट जगा है फैमिली के साथ टाइम स्पेंट करने की यहां का बेनाचेटी मार्केट फैमिली मार्केटिंग के लिए भी जाना जाता है साथी के लिए शौपिंग करनी हो या तेवहार के लिए समान लेना हो वो भी किफाहती दाम पर मिल जाते हैं बस थोड़ा आपको बार्गनी करना पड़ेगा बेनाचेटी बाजार में इस्तित माकाली का एक लुप्रिय मंदिर है यहां भक्तु का आना जाना लगा रहता है दुरुगापूर सिटी सेंटर से लगपक 10 किलूमीटर की दूरी पर अंडाल में मौजूद काजी नजरूल इसलाम एयरपोर्ट है यहां से आपको हैदराबाद, डेली, मुंबई के लिए फ्लाइट्स मिल जाती है दूस्तों यह वीडियो आपको कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो का लाइक और अपने दूस्तों में सेयर कर दीजेगा चलिए तो आपसे फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में जय हिंद जय भारत